जहीं दोस्तों, दोस्तों आज अब यहाँ पर समाप्स करेंगे, पुरा कम्पलीट करेंगे साधरान ब्याज और यह कुन साइट पार्ट फोर है, कल हमने यहाँ पर पढ़ा था पार्ट थर्ड, ठीके, तो आपने यहाँ पर यह देख लिया पार्ट थर्ड, तो अब प्रशना आपको आपके पेपर मिलने वाला है, क्योंकि MP पुलीस की एक्जाम स्टार्ट हो चुके है कल से, और कल वाले पेपर में साधरन ब्याज से 4-5 प्रशना पूछे जा चुके हैं, जिन्होंने साधरन ब्याज 2-3 दिन पहले सही तरीके से पढ़ लिया होगा, उन्ह तो आपको भी यहां पर ध्यान रखना है, कि यहां पर यह वाला जो टाइप है, इसको अच्छी तरीके सीख लें क्योंकि इसको बड़ी आसानी से में बताने वालो, क्वेशन थोड़ा सा आपको लगेगा थोड़ा सा टॉफ है, लेकिन बहुत आसानी से यह समझाऊंगा एक दम सरल सा सिंपल सा कॉंसेप्ट देखे, ठीके, तो चलिए यहां पर स्टार्ट करें, यहां पर दिया वा है कि 10,000 रुपे की एक राशी का कुछ भाग, कुछ भाग 8 प्रतिशत वार्शिक दर पर तथा 6 भाग 10 प्रतिशत वार्शिक दर पर उधार दिया जाता है, और ओसत वार्शिक ब्याज 9.2 प्रतिशत हो, तो यहां पर क्या रहेगा, निकालना क्या है, तो वे दोनों भाग है, वे दोनों भाग का मतलब कुछ सा है, कि 10,000 रुपे की जो राशी है, यह पहले तो एक बार 8 प्रतिशत वार्शिक दर पर उधार दी, ठीके, और दूसरा व भागों को आपको निकाल के बताना है, कि 8 प्रतिशत वार्शिक दर पर कितना पैसा दिया गया, और 10 प्रतिशत वार्शिक ब्याज की दर पर कितना पैसा दिया गया, तो यह प्रसन यहां पर है, तो देखो यहां पर, जब भी इस टाइप का प्रसन आता है आपके सामने, तो आपको simple सा fund अस्तमाल करना है वो यह है कि यहाँ पर इसको ratio में convert कर देना है simple fund एक दम ठीक है वो क्या है तो देखो यहाँ पर यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर total पहला कितना भाग है पहला 8 प्रतिशत है और दूसरा वाला जो भाग है उसमें 10 प्रतिशत की दर पर दिया गया है ठीक है दो प्रकार से धन को बाटा गया है 10,000 रुपे को अब total मिला के कुल वार्सिक ब्याज कितना मिला तो 9.2 प्रतिशत इन दोनों का मिला के कितना 9.2 प्रतिशत यहाँ पर 9.2 प्रतिशत इतना लिखना है अब इसके बाद यहाँ पर क्या करना है इसमें से इसमें से इसको माइनस करके यहाँ पर लिखना है और 10 में से इसको माइनस करके यहाँ पर लिखना है इतना काम करना है ठीक है ऐसा काम हम पहले भी कर चुके है कई टोपिक्स में ठीक है यह नया नहीं है तो अब यहाँ पर 10 में से 9.2 जाएगा तो यहाँ पर कितना बचेगा ठीक है तो यहाँ पर कितना रहेगा तो यहाँ पे 0.8 बचेगा किता रहेगा 0.8 अब यहाँ पे देख लें 9.2 में से 8 को माइनस करो तो किता आएगा तो यहाँ पे आपको मिलेगा 1.2 मिलेगा ठीके पोइंट में घठाने में मिस्टेक बिलकुल मत करना otherwise सवाल सिंपल सा है ठीके, जला सी एक मिस्टेक की ये से आपके एक नंबर गायब हो जाएगा के लिए रहे चलिए तो यहाँ पर अब एक के पहले पोइंट है तो पोइंट को उड़ा दो पोइंट से ठीके, उड़ा दिया अब यहाँ पर कितना है तो यहाँ पर आपके marvelous है बारा और इधर है आठ चार से काट लो चार दुना आठ होता है और चार तिया बारा होता है तो आपका जो अनुपाद बना ये अनुपाद क्या है दो अनुपाद तीन बन गया किसका पहला वाला जो धन है वो कितना है दूसरा भाग दो भाग है और दूसरा वाला जो भाग ह वो तीन भाग है, टोटल भाग कितना है, टोटल पांच है, टोटल कितना है, पांच है, पांच का दो भाग पहले वाले 8 प्रतिशत पर दिया गया, और पांच का तीन भाग 10 प्रतिशत दर पर दिया गया, तो ये काम सबसे पहले आपको करना है, ये यदि आपने कर लिया, त पहला भाग किसे निकालेंगे तो आप यहां पर देखें कि टोटल कितना पाइसा है 10,000 रुपया है तो 10,000 को यहां पर रख ले 10,000 राइट अब निकालना किसका है पहला वाला भाग तो पहले बाग सुरुवात में क्या है दो है तो दो को उपर लिखना है इन दोनों को वाला भाग आया वो कितना है 4000 अब दुसरे वाले भाग को क्या करो दुसरे वाले भाग सिंपल करो यहां पर दस जार 1 जार गहटा दो सिंपल आ जाएगा ऐसा करने की जुरूति지 नहीं पड़ेगी ठीक है तो यहां पर दूसरा भाग सेकेंड भाग क्या है 2006 वाला भाग क्या है 6,000 क्योंकि 10,000 में से 4,000 को माइनस करना है तो दूसरा निकलाएगा इस तरीके से यहां पर यह question बहुत simple से बड़ी आसानी से हमने कर दिया बस यह है कि आपको ध्यान से इस वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा हर question को इतनी ही दूसरी बार करोगे इतो इस प्रस्न को कुछ ही second में खतम कर दोगे के लिए रहे चलिए तो इसको लिख ले सबसे पहले उसके बाद दूसरा वाला प्रस्न लेता है ठीक इसके ही जैसा राइट लिखें चलिए दोस्तों तो यहां पर जैसा अब भी हमने प्रस्न किया है ठीक अंशिक रूप से 4,5 प्रतिशत वार्सिक दरों पर दो लोगों को उधार दिया ठीक है तो दो वर्ष बाद उसे 4.2 प्रतिशत वार्सिक उसत दर से ब्यास प्राप्त हुआ तब 4 प्रतिशत की दर पर दिया गया धन ग्याद कीजी ठीक है यह यहां पर है तो 5000 रुपे है तोटल दर है कितनी ही दो चार प्रतिशत पर दिया एक को और दूसरे वाले को 5 प्रतिशत पर दिया ठीक अब इनका टोटल ओसत दर ओसत ब्यास प्राप्त हुआ वो 4.2 प्रतिशत वार्सिक दर से तो यहां पर सिंपल फंडा है कि यहां पर निकालना क्या है 4 प्रतिशत की दर पर कितना धन दिया या आपको बताना है ठीक है पहले दोनों पर बताना था अभी केवल एक ही पर पूचा है ठीक है तो हम एक ही निकालेंगे देखो करना वैसे ही है सबसे पहला वाला पहले वेक्ति को दिया फिर दूसरे को दिया ठीक है यहां पर पहले वाले को चार प् से प्लीक होगे तो भी कोई दिख्वत नहीं किल् allen इननीकी जरूतिंस यहां पर नहीं तब अब यहां से इसको मैंस इसमे मैंस करें किता आए लिखें जिसको मैंस कर रहें लुटिकन यह व्यहां चार point या चार अनुपात एक है ठीक है ये क्या है ratio है मतलब इस ratio में इस अनुपात में 5000 रूपे को दो अलग अलग भागों में दिया ठीक है तो 5000 का चुथा भाग पहले वाले को दिया और 5000 का एक भाग दुसरे वाले को दिया अब यहांपे यह बताना है कि तब 4% कि दब पर दिया गया धन कितना है, तो 4% पर दिया धन कितना है, तो यहां पर देखो, टोटर कितना है, 5000 है, तो 5 के पाँच है, 5000 लिख लो पुरा, और यहां पर पहला वाला ये कौन सा है, चार प्रतिशत मतलब कुन सा वाला है, पहला वाला है, ये वाला है, ठीके, इस पर दिया धन कितना है, चार है, अनुपाद में कितना है, चार है, तो चार को उपर लिखो, और नीचे यहाँ पर दोनों को जोड के लिखो, चार और एक पांच होगा, पांच से पांच गया तो यह 1000 यहां पे रहेगा ठीक है आप 4 का इसमें गुणा कर दो तो आपका answer कितना आजाएगा यहां पाएगा 4000 ठीक है तो इस अरी किसे 4 प्रतिशत की दर पर कितना पैसा दिया 4000 दिया के लिए रहे यह वाली चीज आप यहां सा direct देख के भी बता सकते थे कि इसका answer कितना आएगा 4000 ही आएगा कैसे 5000 रूपे है टोटल चार भाग इसको दिया पहले वाले को तो एक ही भाग बच्चा कि इसका second वाले का मनलब 1000 इसका और 4000 इसका direct देख के भी कर सकते थे यहां पर बता सकते थे लेकिन हर किसी प्रस्ण में आप direct देख के नहीं बता पाओगे इसलिए मैंने यहां पर यह calculate करके दिखाया है तो इस तरीके से यहां पर यह clear हुआ आप दूसरा प्रस्ण ले थोड़ा सा प्रस्ण को change करेंगे अब उससे पहले आप इसको ध्यान से लिख लेंग बार यह यहां पर clear हुआ है तो अब आपकी बूक में जितने भी प्रस्ण है इस टाइप के सबको एक एक करके उठाओ प्रेक्टिस करोगे उतना आपको फाइदा होगा और उतना ही आपके exam मार्क्स बढ़ पाएंगे चलिए तो लिखो इसको चलिए दोस्तों तो यहां पर इस से पहले हमने दो प्रस्ण किए है जिनको बहुत सिंपल तरीके से आसन तरीके साब को बताया same to same ऐसा ही था लेकिन उसमें ओसत वार्षिक ब्याज आपको दिया था तोटल ब्याज कितना प्राप्त हुआ वह आपको नहीं दिया वा है या रूपे में ब्याज दिया वा ठीक है तो अब यहाँ पर दिक्कत आपको आईगी किसमें रेशो वाले में किस सरी किसे कनवर्ट करें उसमें लेकिन आपको कोई टेंसर लेने वाली जरूत नहीं है आपको बस ध्यान देना यहाँ पे और step by step बस समझत रहे हो ठीक है step by step समझत रहे हो अपने आप के लिर हो ठीक है चलिए इसमें बोला है कि एक 9500 रूपे की राशी का कुछ भाग क्या है कुछ भाग साधन ब्याज की 15 प्रतिशत वार्शिक ब्याज की दर पर एक दर कुंसी है तो 15 प्रतिशत वार्शिक ब्याज की दर पर तथा 6 भाग 20 प्रतिशत वार्शिक ब्याज की दर पर उ ुदर दिया गया है पहला भाग 15% वार्षिक व्याज की दर पर दिया है पहला भाग 15% वार्षिक वार्षिक वढ़क की दर पर दिया है ठीक है तो फिर आगे यहां पर क्या बोला है कि तीन बटा दो वर्षब पच्चात इसका मतलब यह यह हे Рjes particular के लिए ठीक हैं तो आपको करना क्या है 15 प्रतिशत पर कितनी राशी दी है और 20 प्रतिशत पर कितनी राशी दी है इनका अनुपात निकालना है क्या निकालना है अभी पहले वाले में हमने अनुपात निकालना है ठीक वही अनुपात इसमें निकालना है लेकिन उसके लिए आपको जरूत पड़ेगी कि ओसत ब्याज कितना मिला ठीक है तो ओसत ब्याज आपको पहले निकालना पड़ेगा तो देखो यहाँ पर ओसत ब्याज ओसत ब्याज कितना मिला शोटकट में आप यहाँ पर देख लेंगे ठीक है ओसत ब्याज निकालने के लिए या ब्याज की दर निकालने के लिए आपको यहाँ पर थोड़ा सा भ्यान देना है और यह है कि जितना भी ब्याज आपको मिला है टोटल उसको उपर रखना है ठीक है तो ब्याज कितना मिला है 2565 यहाँ पर मिला है और उसके बाद फिर यहाँ पर देखे त तो जितना भी मुल्धन है उसको यहां पे बटे में लिखना है 9500 रूपे ठीक है 9500 रूपे और समय का इसमें गुणा कर देना है ब्याज जो है उसको उपर मुल्धन गुणी समय नीचे ठीक है तो समय कितना है तीन बटा दो तीन बटा दो यहां पे कर देना है ठीक तीन चालना है तो सो का गुणा करना पड़ेगा अब यहां पर काट लें 2-0 से 2-0 को उड़ा लें 5 से इन दोनों को काट ले 5 एकम 5 और 4 बचेगा 545 हो जाएगा ये कटा 25 हो जाएगा ये और 5-5 एकम 5 एक बचेगा यहां लगाया 15 हो गया और 5-3 क्या हुआ 15 हुआ यह हो गया के पास उपर है 513 और इधर 19 गुणी 3 है और बटे में क्या है 2 तो बटे वाले का गुणा उपर जा केस में हो जाएगा तो आगे क्या आएगा तो यहाँ पर 513 का गुणा 2 में करो तो यहाँ पर क्या होगा ठीक है अब काटना पिटना तो सबको आता ही है कोई दिक्कत नहीं तो यहाँ पे 57 से हम इसको काटेंगे तो आएगा आपका टोटल 18% तो जो भी वार्षिक ब्याजदर या टोटल आपको ब्याज मिला वो कितना मिला है ओसत ब्याजदर है आपकी 18% ठीक है तो उसत ब्याजदर आपको मिल गए तो अब अनुपात निकलना बहुत आसान है किसे वही अपना क्रोस मेथट ठीक है तो यहाँ पर पहले वाला ले लो अब यहाँ पर क्या है अनुपात निकलना पहले वाला और दूसरा वाला भाग दे लो तो पहले वाला भाग पर आया राशियों का वो दो अनुपात तीन आया और यही आपका एंसर है क्योंकि यही पूछाता यहाँ पे कि राशियों का अनुपात कितना है तो इस तरीके से आपका एंसर यहाँ पर निकला आया कि राशियों का अनुपात कितना है तो यह जो अनुपात है यह दो अनुपा तो इस टाइब का प्रस्न अगला वाला में यहां पर दे रहा हूं तो उसको आपको खुद को करना में यहां पर देख ले सब करने के बाद फिर उसका answer कमेंट करना है ठीक है उसके option में लिख दूंगा यहां पर चलिए तो इसको लिख लें सब से दोस्तों तो यहां पर अगला वाला प्रस्ण यहां पर अब लगाता है तो यहां पर इसक्रीन पर में लगा दे रहा हूं प्रस्ण को ठीक है वेसा ही प्रस्ण है जैसा अभी हमने किया है चलिए तो उसको प्रस्ण को पढ़ने के बाद वीडियो के बाद फिर आपको क्या करना है जो भी answer आपका आए उसको answer निकालने के बाद मिलान करना है कि चार option यहां पर देख रहे हैं आपको अब इन चारों में से आपका answer आया या फिर नहीं आया ठीके यदि आ गया है तो अच्छी बात है फिर भी आपको यहां पर देख लेना है तो नहीं आया तो यहां पर देख लेना है तो देखो यहां पर इस प्रस्ण को हम हल करते हैं तो यहां पर यह प्रस्ण है किताब में 42 नंबर का प्रस्ण है तो यहां पर मैं आपको दे रहा हूँ ठीके इसमें यह बोला गया है कि एक 17,500 रूपे की राशी का कुछ भाग स तो दो दरे यहाँ पर दी गई है, टोटल रुपया कितना है, तो मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, टोटल, टोटल यहाँ पर कितना दी आवा है, तो यहे 17,500, 17,500 मैं साइड में यहाँ पर लिख रहा हूँ, टोटल, टोटल, 17,500 है, ठीक है, और पहला वाला जो भाग है, वो कितने प्रतिशत दर पर दिया गया है तो पहला वाला जो भाग है वो 24 प्रतिशत की दर पर दिया गया है फर्स्ट वाला पाट पहला वाला 24 प्रतिशत की दर पर दिया है और दूसरा वाला कितने प्रतिशत की दर पर दिया है तो दूसरा वाला यहाँ पर देखेंगे तो आपको 10% वार्षिक ब्याज की दर पर दिया गया ठीक, तो यहाँ पर यह 10% ठीक, तो इस तरीके से यहाँ पर इस धन को बाट दिया है दो अलग-अलग भागों में अब, अब यहाँ पर करना क्या है आगे क्या बोला है, यह देखो पांच वर्ष पच्चात कुल 13,300 रुपे ब्याज प्राप्त होता है अब पांच वर्ष हो गए उसके बाद वापिस लोटाई जिन्होंने लिये थे उन्होंने, तो टोटल ब्याज कितना मिला तो 13,300 रुपे ब्याज की रूप में यहाँ पर प्राप्त हुआ अब 24 प्रतिशत तथा 10 प्रतिशत की दर से उधर दी गई राशियों का अनुपात कितना है दोणों का अनुपात आपको निकालना है वेसे ही निकालना है जैसे अब ही हमने पिछले वाले में निकाला ठीक है तो यहाँ पे अनुपात निकाले के लिए आपको जरूत पड़ेगी किसकी ओसत ब्याज प्रतिशत की ठीक है तो ब्याज की दर पहले क्या थी वो यहाँ पर देख ले तो यहाँ पे ओसत ब्याज दर यह आपको निकालना तीन सो यही दियावा है तेरा हजार तीन सो आपको यहाँ पर प्रस्ण में देखते जाना ठीके तेरा हजार तीन सो यह टोटल ब्याज है अब बटे में किसको रखना है तो बटे में यहाँ पर रखना है किसको जो भी मुल्धन आपका है टोटल पैसा कितना 17,500 है तो 17,500 को यहाँ पे लिख लो और समय कितना है तो समय का इसमें गुणा कर लो कितने वर्स के लिए दिया है तो 5 वर्स के लिए दिया गया है तो 5 को यहाँ पर गुणा करो और आपको निकालना है दर तो दर पर्मानेंटली किसमे आएगी प्रतिशत में ही आएगी तो यहाँ पर गुणा कर लो किसका 100 का ठीक है इतना यहाँ पर कर लिया तो अब यहाँ पर ध्यान से देखें इसको काटा पीटी करना है थोड़ा सा ध्यान से ठीक है अब 2-0 से 2-0 यहाँ पर यह गए ठीक है यहाँ पर 5 से इसको और इसको काट ले लेकिन इसको इसको काटने से पहले इसको यहाँ पर अपर लहां पर 24,29 रोपे 5 से काटने के बाद ठीक अब ये तो पुरा कटा इसको फिर से 5 से काट लो ठीक इसको 5 से फिर से एक बार काट लो तो 5 से काट लो तो 5,3,15 होगा 2 बच्याइँ यहाँ पच्वाम 25 होगा ठीक है फिर 5,3,15 होगा 16 में से 15 गया तो 1 बचेगा फिर तो 10 हो जाएगा अब 5 दूना 10 होगा ठीक है यह यहाँ पर आया तो अब यहाँ पर देखो अब इससे आपको इसको काटना है ठीक है इससे इसको काटना है तो किती बार कटेगा तो यहाँ पर आप देखोगे 35 दूना सा चलिए दोस्तों तो यहाँ पर हम यह काट रहे थे लेकिन light चली गई थी वापिस आ गई ठीक है चलिए start करें वापिस तो यहाँ पर हमने काट लिया था इसको और 35 और उपर कितना बचा है 532 ठीक है अब यहाँ पर इसको हम जब काटेंगे तो पहली बार तो यह 35 से 35 और 35 एक बार गटाएगा किती बार एक बार ठीक है उसके बाद फिर यहाँ पर इधर बचेगा किता तो यहाँ पर बचेगा 18 ठीक है 53 में से पेती जाएगा 18 तो 18 को हम यहाँ पर लगा देंगे 182 होगा अब 182 तो 35 के पहड़े में 182 तो नहीं आता है लेकिन यहां पर आपको क्या मिलेगा 175 मिलेगा कित्ती बार में 5 बार में ठीक है 5 बार में तो 35, 175 होगा अब कितना बचेगा 7 बचेगा पॉइंट लगाओ यहां पे 0 बढ़ाओ 35 दुना 70 तो दो बार में यह 7 गया तो आपकी जो दर है यह कित्ती आई तो यह यहां पर आपको मिली 15.2 प्रतिशत 15.2 प्रतिशत क्या है उसत वार्षिक ब्याज ठीक है उसत वार्षिक ब्याजर आपको इतना मिला अब यहां पर देखे हमारे प्रस्ण में क्या बोला है कि पहले वाले भाग का और दुसरे वाले भाग का अनुपात कितना है यही बोला है ठीक है तो प्रस्ण में यहां पर देख ले ना ज्यान से अब तो यहां पर पे पहला वाला भाग 24 प्रतिशत पर दिया है दुसरा 20 प्रतिशत दिया दोनों का उसत यहां पे ब्याजदर कितनी है 15 प्रइंट तो यहांपर लिखना है 15 प्रतिशत डो प्रतिशत साझ है अब आब यहां पी क्या करनाय सको इधर इसको इधर आपस में घठा कई लो की तो 15 है ने यहां पे 10 जा है यहां पांच पॉइंट दो बचेगा ठीक है यही रहेगा अब इधर 24 में से इसको घटाना है तो कितना आएगा देखलो यहाँ पे 24 में से इसको घटाना है 15 पॉइंट 2 को तो 24 यह है और पॉइंट 0 बढ़ा लो तो 15 पॉइंट 2 को यहाँ पे घटा देना है तो 8 में से इधर यहा यहां पे point हैं अब इदर एक हो जाएगा उधार यहां से भी लिया था क्योंकि तेरा बनाया इसको तो अब एक में से गाया तो 0 मालोग आपका यहां पर इसमें से इसको गटाने पर किता आया 8.8 ठीक है 8.8 इतना के लिया रहे अब अब यहाँ पर इस point से इस point को क्या करो, उड़ा दो ठीक, उड़ा दिया, अब यहाँ पर दो से इसको काट लो, ठीके तो दो से काटेंगे, यहाँ भी 4 से काट लो 4 एकम 4, एक बचे का यहाँ लगा तो 12 हो जाएगा, 4 तीया 12 हो जाएगा, ठीके, 13 आया और यहाँ पे चार दुना आठ और चार दुना आठ आपका जो अनुपाद आया है वो अनुपाद कितना है 13 अनुपाद 22 है और यही आपका एंसर है option में ध्यान से देख लो आराम से कौन से नंबर का है ठीके तो इस तरीके से यहाँ पे इसको करना है बड़ी आसानी से करना पस ये भी काटापीटी का मामला है बागे कुछ भी नहीं जिसको भी काटापीटी में दिक्कत हो multiply सिंपल दरी किसे करते नहीं आता है तो MP पुलिस की बेच महासंग्राम स्टार्ट हुई थी तो उसमें सबसे पहला वाले जो वीडियो है फर्स्ट वाली जो क्लास है वो calculation को fast कैसे करें उसके उपर मैंने पूरा बनाया है तो उसको एक बाद जरूर देख लेना है आपकी अपनी calculation fast आरम से होगी ठीक है तो देखो यहाँ पर यह इसका answer है और अब इसके बाद में हम type को थोड़ा सा change करें type को इसलिए change करें क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा question एक type के हम नहीं ले सकते है time बहुत ज़्यादा बढ़ी जाएगा ठीक है तो variety थोड़ी से अलग-अलग change करें तो type दू हम क्या इgal type का तो जब कोई धन अपने आपका या अपने का N गुणा हो जाए ठीक है जिव कोई भी धन पांच वस बो ले दस वस बो ले उसमें अपने खूद का 2 गुना हो जाए, खूद का 3 गुना हो जाए, जब ऐसे प्रसना आए, तो आपको क्या करना है, कैसे निखाला है, वो देखना है यहाँ पे. ठिके? तो देखो यहाँ पे, प्रसना करेंगे तो ज्यादा किलियर हो जाएगा. यहाँ पर कोई धन राशी आठ वर्सों में स्वयम की मतलब खुद की दो गुनी हो जाती है कितनी दो गुनी हो जाती है तो ब्याज की दर कितनी है ब्याज की दर आपको निकालना है तो ब्याज की दर निकालने के लिए आपको क्या करना है simple funda यहाँ पर है यहाँ पर जो दर है इस दर निकालने के लिए दर यहाँ पर लिख लो एक बार ठीके दर यहाँ पर लिख लो और उसके बाद में यहाँ जो दिया है उसको देखना द्यान से दर लिखा अब यहाँ पर देख लो कितना गुना, दो गुना बोला, जब भी दो गुना बोले, तो यहाँ पर इसमें से एक कम कर देना है, दो गुना जब भी बोले, दो गुना बोले, तो एक कम करना है, तो एक गुना हो जाएगा, ठीके, तो यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर केवल एक ही रिखना है, यहाँ पर दो बोला है तो हमें एक लिखना है यहाँ पर तीन बोले तो यहाँ पर दो लिखना है ठीक है एक कम करके लिखना है तो दो गुनी है तो यहाँ पर एक लिखा अब यहाँ पर किसको लिखेंगे तो यहाँ पर जो वर्षों की संख्या है उसको यहाँ पर लिख देंगे व लोड़ों कंडििसंन हो सकती है, वो दोनों ही कंडिसंन में यही कॉंसरट आपको इस्तमाल करना है, ठीक? चलिए तो यह है अब यहाँ पारण, आपको यह पता है के दद निकालने तो यहाँ पर यह पर बतीशत में क कल लागा लो, परतीशत लागा लो 4 से काट लो, यहाँ पर 8 से काट लो, तो 8 से काटेंगे, तो यहाँ पर 8 है कम 8 होगा, 8 है कम 8 होगा, कितना बचेगा यहाँ पर 8 दुना 16 होगा, फिर कितना बचेगा, तो 4, तो 4 को उपर लिखो, 8 को नीचे लिखो, अब इसको एक बार फिर से काट लो, 2 दुना 4, 2 चोग 8, ठीके दो से फिर कटेगा दो एकम दो दो दोना चार मलब बारा सही एक बटा दो प्रतिशत ये आपका क्या आया एंसर आया मलब आपकी जो दर है वो ये है इस दर से कोई भी धन आठ वर्सों में दोगुना हो जाएगा खुद का किलिए रहता अब अब यहाँ पे दूसरे व होगी ठीके तो पंदरा वर्स में दोगुनी होगी तो अब यहाँ पर कितने वर्स कितने प्रतिशत साधान प्याज की दर से यहाँ पर भी क्या निकालना है प्रतिशत दर निकालना है ठीके यहाँ पर भी क्या निकालना था प्रतिशत दर ही निकालना था सेम से में तो दे कम करके मतलब एक लिखेंगे दो गुना है तो एक लिखना है तीन गुना है तो दो लिखेंगे अब यहाँ पे और वर्स कीतने है 15 वर्स 15 वर्स से यहाँ पे भाग दे लो और प्रतिशत में निकालना है तो यहाँ पे गुणा में कर लो 100 अब 5 से काट लो तो 5 से यहाँ पे 5 तिया 15 होगा और 5 दुना 10 होगा 3 से काटो तो 3 एकम 3, 3 चंग होगा 18 ठीके 2 बचेगा तो 2 उपर और यहाँ पे 3 नीचे इस तरीकिसे आपका जो एंसर आया 6 सही 2 बटा 3 प्रतिशत यह है दर इस तरीकिसे आपको करना है अगला वला प्रतिशत यहाँ पे देखो इसमें बोला है कि कोई धनराशी 12 प्रतिशत वार्शिक ब्याश की दर से अब यहाँ पे देखो यहाँ पर ब्याज की दर आपको दे दी है ठीक है यहाँ पर ब्याज की दर आपको निकालने के लिए बोला था आपने निकाली है यहाँ पर ब्याज की दर आपको अल्रेडी दी वी है तो यहाँ पर यह कि कोई धनराशी 12% वार्सिक ब्याज की दर से कितने वर्षों में, अब आपको वर्ष निकालना है, कितने वर्षों में दो गुनी हो जाएगी, कितने वर्षों में दो गुनी हो जाएगी, तो यह है, तो अब आपको टाइम निकालना है, तो देखो यहाँ पर टाइम हम यहाँ पर निकाल देंगे, ठीके, यहाँ पर, समय तो समय निकालने के लिए कोई अलग तरीका नहीं है वही concept है यहाँ पर कितने गुनी हो जाएगी तो दो गुनी होगी बुला तो हमें दो की जगे कितना लिखना है एक लिखना क्योंकि एक कम करके लिखते हैं यहाँ पर अब नीचे यहाँ पर पहले हम time लिख रहे थे वर्स कितने है वो लिख रहे थे तो अब यहाँ पर ब्याज की दर दी है तो ब्याज की दर यहाँ पर लिखना ठीक है 12 है तो यहाँ पर 12 लिख लो और समय है तो समय में यहाँ पर 100 नहीं लगता है चन्न होगा, बल्य ठी, चन्न होगा, तो चन्न है, 96 है, तो 100 मैं से 96 गया, कितना बचेगा, 4, और बटे में भाग किसे दिया, 12 से, तो 12, ठीक, अब 3 एकम 3, ये 4 एकम 4, और 4 तिया 12, एंसर कितना आगे आपका, 8 सही, 1 बटा 3, इतना समय, ये वर्स है, ठीक है, ये समय, समय है तो इतना वर्स आएगा, 8 सही, 1 बटा 3 वर्स, गिलीर है, तो इस तरीके से, आपका जो एंसर है, ये व alot है, तीसरे वाले का, उधर वाला है, दुसरे वाले का, और पहले वाले का, ये ही, गिलीर है, तो इस टाइप के प्रस्णा आएगे, तो बड़ी आसानी से, आप कर सक कम करके उपर रखना है राइट चलिए तो इतना यहाँ पर आपको clear हुआ है तो देख लें आगे और यहाँ पर यह सही में कभी-कभी आप option यहाँ पर देख लेना कि आपको 4 option में से क्या एक option यह वाला है या फिर महिने में भी दिया है यह ऐसा भी इसका answer हो सकता है इसका answer वर्स में लिखे तो इतना और ऐसे आपन लिखें तो आप यहाँ पर 8 वर्स कर सकते हैं यह क्या है 8 वर्स है और 1 बटा 3 यह 1 बटा जो 3 है इसको महीने में convert कर लेना है यह क्या है महीने में जागा किसे बारा से गुणा कर लो बारा तो 3 चोग बारा मतलब कितना चार माह आठ वर्स और चार माह यह है option में आपको यह भी मिल सकता है option में आपको यह भी मिल सकता है दोनों है depend करेगा का आपको क्या दिया वाए ठीक है उसके अनुसर आपको निकाल लेना है clear है तो अभी यहाँ पर यह दोनों option दोनों answer आपके सही है कोई दिक्कत नहीं है clear चलिए तो दोस्तों यहाँ पर यह वाली जो class है बस यहाँ तक end करेंगे और साधर अन ब्याज के जितने भी personal complete करना था में पूरा complete कर लिया है अब किसी भी परकार के personal कोई चूटे वे नहीं है ठीक है चार पार्ट में सारे परकार के question पूरे complete किये है और MP police वाल है student बहुत अच्ची तरीके से इन चारों class को सही तरीके से देख लेना है ताकि आपका चार से पांच नंबर कहीं न जाए ठीक है हर एक नंबर भूद important होता है हमें pass होने के लिए या फिर वर्दी पाने के लिए तो दोस्तों मिलता है फिर अगली class में लेकिन उससे पहले आपको इस वीडियो को लाइक करेना चैनल को सब्सक्राइब करेना है और जितना ज्यादा हो सकते इस वीडियो को शेयर करना है ठीक है मिलेंगे अगली class में तब तक के लिए बिश्टों प्लक